जेई आना है, जेई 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 आएगा पेपर में। क्या आएगा? जेई आएगा, ठीक है। जे क्या है? चार नंबर में आया। कितने नंबर में? चार नंबर में। अरे कक्षा दसवीं के बच्चों, मध्य प्रदेश राज्य के बच्चों, क्लास टेन वालों, आप लोग की जो वार्षिक परीक्षा होने वाली है 2022 में, उसमें जेई वाली एप्लीकेशन आएगी। अब पूछो क्यों? इसीलिए क्योंकि ये एप्लीकेशन काय में दी गई है? प्रश्न बैंक में दी गई है। प्रश्न बैंक में तीन एप्लीकेशन दी गई है। दो एप्लीकेशन पहले करवा दिया, अब ये तीसरी एप्लीकेशन है, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ तीन एप्लीकेशन याद करना है, चौथी नहीं करना है, ठीक है। तीन में से दो मिनट डाल दे समझ चुका हूं। अब ये तीसरी एप्लीकेशन घर जाके रट लेना, याद कर लेना। याद करने के बाद इसको बिना देखे कॉपी में लिख लिख के देखना, एक एक स्पेलिंग चेक करना, एक स्पेलिंग भी मिस्टेक नहीं होना चाहिए, छाप के आ जाना बिल्कुल, ठीक है, पेपर में। और जेई आना है बिल्कुल। कौन सी एप्लीकेशन है? पढ़ते हैं प्रश्न बैंक में जो क्वेश्चन दिया है, यू आर अंजलि वर्मा, तुम अंजलि वर्मा हो, स्टडिंग यानी पढ़ाई करती हो, government girl higher secondary school, government शासकीय मतलब कन्या स्कूल, गवर्नमेंट गर्ल स्कूल में तुम पढ़ाई कर रही हो, शोर में ना। राइट एन एप्लीकेशन, एक, एक एप्लीकेशन लिखिए टू यू आर प्रिंसिपल, अपने प्राचार्य को, फॉर Fee concession. फी का मतलब होता है फीस, concession का मतलब होता है माफी के लिए, अपने प्राचार्य को फीस माफ करने के लिए एप्लीकेशन लिखिए। बेचारी लड़की फीस माफ कर देना चाहिए, अब लिख रही है एप्लीकेशन तो है ना कि नहीं, ठीक है। लेकिन फीस माफ करने में, हाँ फीस माफी की एप्लीकेशन है, लेकिन मैं इतना बताऊं तुमको, तुम लोग जैसे आ रहे हो कोचिंग, यहाँ पर लड़का और आ रहा था, वो छात्रावास में रहता था, दसवीं क्लास का था, है ना। अभी की बता रहा हूँ तुम्हारे बैच की, वो कोचिंग आया मेरे पास, यहाँ पे आता था नहीं लड़का छात्रावास वाला, हाँ बोलना हुआ था ना ऐसा, उसको बता रहा हूँ। वो आया, अगर मैं उससे एडवांस फीस जमा करवा लेता कि भाई दो सौ लाएगा तो ये तेरा एडमिशन होगा करके, पैसा जब इंसान देता है ना, है ना, जब इंसान दस रुपये देता है और फिर गुपचुप खाता है तो बोलता कि सूखी वाली भी दो। क्यों? क्योंकि क्या लगा है? पैसा लगा है। पूरा लिखता, रोज कोचिंग आता, आता कि नहीं आता। और वही जब कोई फ्री में शादी में क्या गुपचुप खाने को मिलती हराम की, अपनों कौन सा पैसा लगा हुआ है, ढेर भर को खाना ले ले आधो फेंक दे, जबकि वो खाने की कीमत कितनी, उतने खाना रेस्टोरेंट में जाकर खाओगे ना कितने मिलेगा, हज़ार रुपये में मिलेगा, लेकिन वहाँ हराम का मिलता है, फ्री में मिल रहा खाना, तो इंसान वो खाने को कर देता है, फेंक देता है। तुम लोग यहाँ पर आए, तुम लोगों ने फीस दी हो, पढ़ रहे हो, याद भी करोगे, लिखोगे भी, समझोगे भी, है ना। उसने बोला कि मैं, मैं तीस, मैं दस किलोमीटर दूर से आता हूँ, ये आता हूँ, वो आता हूँ, मेरे को थोड़ी दया आ गई।
तुम चिंता मत करना, तुम बेसी आके बैठ जाना, तुमको फ्री में पढ़ा दूंगा मैं करके, है ना। मुझे लगता है कि यार किसी कंडीशन सही में ख़राब है करके तो मैं उसको बोल देता हूँ। मैंने पिछले साल तो पचास रुपये में पढ़ा था कोचिंग, शुरू साल पचास रुपया मैंने कोचिंग पढ़ाया था, किसी को फीस के लिए बोला ही नहीं। क्या हुआ, अब जैसे मैंने फ्री में बोल दिया, बंदा एक दिन आए, चार दिन ना आए, फ्री का है ना, लिखे तो ठीक, ना लिखे तो ठीक, ये सिस्टम होता है। तुमको फ्री का पानी मिलेगा, आधा पियोगे आधा फेंक दोगे, और बिसलरी का पानी पैसे दे के खरीद के पियोगे तो पूरा पूरा एक एक बूंद पियोगे, और बोतल भी घर लेके जाएंगे हम, है ना कि नहीं। क्यों? क्योंकि क्या लगा है, पैसा लगा है। और यही कहा, और इसीलिए गुरु दक्षिणा का प्रावधान किया जाता है। किसका प्रावधान किया जाता है? गुरु दक्षिणा का प्रावधान किया जाता है। स्कूल से फ्री में किताब मिलेगी, कैसे फेंक फाक दोगे, कुछ भी कर लोगे, गोदा गादी कर दोगे। और जो गाइड खरीदेंगे पैसा दे करके, नहीं कवर चढ़ाएंगे इसमें तो हम, क्यों, क्या लगा है, पैसा लगा है। आ रहा ना समझ में? ठीक है, इसीलिए हर चीज का एक मूल्य होता है, है ना कि नहीं। तुम्हारे माता पिता भी क्या कर रहा है, कार्य कर रहा है, है ना। अब तुम्हारे माता पिता काम कर रहा है और काम करके बदले में उनको क्या मिल रहा है, पैसा मिल रहा है। तो सिस्टम चलते रहना चाहिए, तभी देश की जीडीपी बढ़ेगी और तभी देश का क्या होगा, विकास होगा। इसलिए जिन लोगों ने फीस नहीं लाए, दो, ला दो रे भैया रे, वो किराया रहा है मेरे को देना कमरे का, ठीक है, तो फीस ला के जमा कर दो। सब लोग को बोल रहा हूँ मैं, नौवीं क्लास के बच्चे फीस ला दे रहे हैं, तुम लोग लेकर के नहीं आ रहे हो। फीस ला के सबको क्या करना है, <laughs> जमा करना है, ठीक है। तो कौन सी एप्लीकेशन पढ़ रहे हैं हम, फीस माफी वाली क्या पढ़ रहे हैं, एप्लीकेशन पढ़ रहे हैं। टू the principal, सेवा में प्राचार्य महोदय जी, government girl higher secondary school. ये स्कूल का नाम कहां से देख के लिखना है, क्वेश्चन से देख के लिखना है। ये तो क्वेश्चन में स्कूल का नाम दूसरा दिया है और तुम अपने मनपसंद स्कूल, ऐसा नहीं, जो क्वेश्चन में नाम दिया रहेगा वही नाम यहां पर आपको लिखना है। लिख लोगे? इसके बाद सब्जेक्ट, सब्जेक्ट का मतलब क्या होता है, विषय। किस विषय पर, एप्लीकेशन यानी आवेदन पत्र for fee concession. Fee concession का मतलब होता है फीस माफी। क्या होता है Fee concession का मतलब? फीस माफी, ठीक है। इसलिए मैंने आजकल फीस माफ करना ही बंद कर दिया, लेकिन कर देना, अब क्या करेंगे आप। अब एक लड़का आता था मेरे पास, तो ए-, एक साल आगे, उसके, उसके पापा नहीं है, उसके पापा नहीं है, ठीक है। वो लड़का होटल में काम कर रहा है और होटल में काम करके वो फीस पेड कर रहा है। और मैंने उसको बोल दिया कि भाई तू मत दे यार, तू पढ़ाई लिखाई कर ले करके।
तुम शांत रहो, बता रहा हूँ मैं। तो बंदे ने मेहनत कर, तो ऐसा भी रहता कई बार, ठीक है। मेरे कहने का मतलब सिस्टम रहता है पूरा। सब्जेक्ट का मतलब होता है विषय, एप्लीकेशन यानी आवेदन पत्र, फॉर यानी के लिए, Fee concession मतलब होता है फीस माफी के लिए। किसके लिए? फीस माफी के लिए आवेदन पत्र, ठीक है। लेकिन अब कई बार कंडीशन बन जाती तो फिर अपन भी, अपना भी दिल इतना बड़ा है, अपना दिल इतना बड़ा है कि अपन फ्री में पढ़ा दे, है ना कि नहीं। लेकिन फिर कोई फ्री में पढ़ाऊंगा तो कोई आया, कोई काला कुत्ता नहीं आने वाला है, क्योंकि इंसान को फ्री की चीज़ पचती है क्या? नहीं पचती है, है ना। ये रियलिटी बता रहा हूँ मैं। और बेसिक मैं किसी पे एहसान नहीं करना चाहता। मैं फ्री में पढ़ाऊँगा फिर एहसान वाली भावना आती है कि साला इसको अपन ने फ्री में पढ़ाए और ये आज सामने से चला के नमस्ते तक नहीं करा। मतलब सु-, सु-, चार पाँच साल पहले एक भावना आती थी ऐसी, है ना। और अब मैंने पढ़ाया, बदले में पैसा ले लिया, अब तुम बाहर जाके गाली बको मेरे को, मेरे को उससे मतलब है क्या? नहीं है, है ना कि नहीं। मैंने तुम्हारे ऊपर कोई एहसान किया क्या? ना मैंने तुम्हारे ऊपर एहसान किया। मैंने कल को तुमको पढ़ाया और इनमें से कोई एक लड़की MP टॉप कर ली, कर ली MP टॉप, और इनमें से कोई लड़का फेल हो गया, तो भैया MP टॉप करी, उसने मेहनत करी, मेरा इसमें कोई श्रेय है क्या? नहीं है, क्योंकि मैंने बदले में क्या लिया हूँ? पैसे लिया हूँ। और कोई लड़का फेल हुआ उसमें मेरी गलती नहीं है, क्योंकि उसने पढ़ाई नहीं करा। मैं दिमाग में टेंशन नहीं लेता भैया, मैं दिमाग में लोड नहीं लेता है। जिसको आना है आए, नहीं आना है कोचिंग बिल्कुल ना आए। मेरा काम क्या है? पढ़ाने का। मेहनत करना काम किसका है? आपका है। और तुमको जीवन में कुछ अच्छा करोगे तो मैं तुमको और प्रोत्साहित करूंगा कि बिल्कुल ज़िंदगी में कुछ अच्छा करके दिखाओ, लेकिन मैं क्रेडिट नहीं लेता हूँ, है ना कि नहीं। मुझे ना क्रेडिट चाहिए, ना मुझे कुछ चाहिए, ना मुझे सम्मान चाहिए। कई टीचर लोग बोलते हैं माँ सब लोग सम्मान, मेरे को सम्मान का भूखा नहीं हूँ। तुम मेरे को पीठ पीछे गाली बको ना, तुम मेरे को गाली बको, अमन भैया पागल है बोलो, बोलो, जितना बुराई करना है उतनी मेरे को फर्क नहीं पड़ता। मैं अपना कर्म कर रहा हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ? अपना कर्म। कोई मुझे अच्छा बोले, कोई मुझे बुरा बोले, कोई मुझे लालची बोले, कोई मुझे बोले कि फीस के लिए टॉर्चर करते, मुझे बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैं अपना क्या कर रहा हूँ? कर्म। मेरा एक ही लक्ष्य क्या है कि मेरे पास जो बच्चा पढ़ने के लिए आ रहा है उसको अपना बेस्ट देना है और उसको कुछ टॉप करके टॉपर बना करके दि-, दिला, दिलाना है। ये सिस्टम है मेरा, ये मेरी सोच है, मतलब ऐसा रहता है। तो देखो, subject and application for fee concession. Fee concession का मतलब क्या होता है? फीस माफी वाली क्या है एप्लीकेशन ये है। रिस्पेक्टेड सर मतलब महोदय जी। I beg to say that, I beg to say that मतलब मैं कहना चाहता हूं कि my father मतलब मेरे पिताजी, मेरे पिताजी is a very poor man, बहुत ज़्यादा क्या है, गरीब व्यक्ति है, ठीक है। कैसे व्यक्ति है? गरीब व्यक्ति है। हिज यानी वह, Monthly income is 2000 से 3000, मतलब 2000 से 3000 रुपए हर महीने कमाते हैं। I have one brother, मैं एक, मेरा एक भाई है, एंड वन और एक सिस्टर, और एक क्या है मेरी बहन है, ठीक है, एक भाई और एक बहन है। My father मतलब मेरे पिताजी, इज यानी है, नोट यानी नहीं, इन ए पोजीशन, पोजीशन मतलब इस स्थिति में नहीं है, टू पे माय फीस, कि वो मेरी फीस दे सके, कि वो मेरी फीस पे कर सके। क्या पे कर सके? फीस क्या कर सके? पे कर सके। I am very hard working, मैं बहुत ज़्यादा कड़ी मेहनत करती हूँ। क्या करती हूँ? मैं बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करती हूँ, बहुत ज़्यादा कड़ी मेहनत करती हूँ। एंड यानी और, डोंट, डोंट यानी नहीं, बांट और चाहती हूँ, टू लीव माय स्टडीज, और मैं अपनी पढ़ाई नहीं छोड़ना चाहती हूँ। अपनी पढ़ाई छोड़ना चाहती हूँ क्या? नहीं छोड़ना चाहती हूँ, अपनी पढ़ाई नहीं छोड़ना चाहती हूँ। बाकी फीस माफ़ कर देना चाहिए, है ना कि नहीं, स्टडीज ऐसे बच्चों का, है ना कि नहीं, ठीक है। सो आई रिक्वेस्ट, इसलिए मैं निवेदन करता हूँ, to you to grant me, कि आप मुझे दीजिए ए फुल Fee concession, एक पूरी तरह क्या माफ़ कर दीजिए, फीस माफ़ कर दीजिए। Kindly allow me fee concession, आप मुझे फीस माफ़ी कर दीजिए, है ना। I shall be obliged and thankful to you, इसके लिए मैं जीवन भर आपका क्या रहूँगा, आभारी रहूँगा। थैंकिंग यू, यहाँ पर आप नाम किसका लिखोगे, अपना, यहाँ पर जो क्वेश्चन नाम दिया रहेगा वो नाम लिखना है, नहीं तो आप अपना नाम भी लिख सकते हो। और मेरी बात सुनो, एक बात सुन लो, थोड़ा सा लूंगा दो मिनट। घर जाओगे, मेरी बात सुनना, कहाँ जाओगे? तुरंत घर जा करके जो निकालना कापी किताब और प्रश्न बैंक निकाल लिए होंगे तुमने, फोटो कापी नौवीं क्लास के पूरे बच्चों ने निकला लिए, दो सौ ढाई सौ रुपये में फोटो कापी, है ना। सोनू भैया भी निकाल देते और उधर भी निकाल देते, निकाल ली फोटो कापी। उठाओ क्वेश्चन बैंक और जो अब भी जा करके जो बैठना पढ़ने के लिए घर में, तो शाम के छह बजे तक हिलना मत। दस ऐसी होती भैया पढ़ाई। और कोशिश ये करना कि इतनी देर में संस्कृत का पूरा आधा प्रश्न बैंक खत्म कर लाना रट करके। अब ये सिस्टम अपनाना चालू कर दो तो ही कुछ हो पाएगा। मैं बता रहा हूं, मैं दसवीं में था, मैं क्या कोचिंग जैसे ही बैठे पढ़ने के लिए सुबह छह बजे बैठे, बिल्कुल दरवाजा लगा के कमरे का, जो पढ़ना शुरू करे रटा रट रट, शाम के छह बजे उठे, गणित के दस, गणित के पंद्रह पार्ट में से आठ पार्ट पढ़ के खत्म। ऐसा ऐसे करना ही पड़ेगा। अब सोचोगे ना कि एक घंटा पढ़ ली यार, बहुत पढ़ ली यार, एक घंटा पढ़ा हूं मैंने अपने, ऐसा नहीं, दसवीं है या तीरंदाज में समझने मैंने तो एक घंटा पढ़ लिया हूं, नाम अपने बाप का नाम, ऐसा नहीं रे, जितना पढ़ोगे उतना कम है।
अब दिन में कम से कम दस दस घंटे पढ़ना शुरू कर दो। चालीस दिन बाद पेपर है, बोर्ड परीक्षा है, जान लगा दो, झोंक दो अपने आप को। अपने आप को झोंकना या अपने आप को जान में लगाना किसको बोलते हैं मालूम है? अपने आप को झोंक देना या अपने आप को जान में लगा देना, उसको बोलते हैं कि पूरा जुट जाओ, भिड़ जाओ, कसम खा लो सब पढ़ने के लिए। गणित कर रहे हो, अच्छा रिवीजन कर रहे हो, दो घंटा कर लिए, हाथ दर्द कर रहा है और दर्द कर रहे, नो पेन नो गेन, बिना तकलीफ के इंसान जीवन में कुछ हासिल नहीं करता। सुबह उठ गए चार बजे, रजाई में ठंड लग रही है ना, ठंडी इतना सब घाड़ा कर रहे नहीं, ठंडी ठंडी ठंडी, फिर नहीं सुबह ठंडी लगे कुछ लगे, सुबह जैसी अलार्म बजा चार बजे पाँच बजे का, रजाई को उठा के दूर फेंक दो, रजाई वो कोंटे में गई, भड़बड़ा के खड़े हो जाओ, पढ़ना है, तुरंत जाओ, पानी मुंह धुलो, आंख धुलो, है ना, ठंडा पानी सहन नहीं होता तो फिर गर्म पानी से धुलो। हम तो थोड़े जानवर किस्म के, हमको ठंडा गर्म सब चल जाता है, ठंडी नहीं लगती मेरे को, ठीक है, आया समझ में? अच्छा चेहरे में, और तुरंत जो पढ़ने के लिए बैठो तो कोचिंग लगती है आठ बजे, बिल्कुल सात बजे तक, कितने चार बजे उठे तुम, कितने बजे उठे? चार बजे उठ गए, पाँच छः सात, साढ़े सात बजे तक पढ़ सकते हो, साढ़े तीन घंटे सुबह पढ़ लिए, पढ़ लिए सुबह, सुबह कितने घंटे पढ़ लिए? साढ़े तीन घंटे पढ़ लिए, बिल्कुल रच रचा के, बिल्कुल तीन घंटे में, तीन घंटे में भैया प्रश्न बैंक के अगर तुमने तीस क्वेश्चन भी याद करे तो वो बेनिफिट में रहेगा। कोचिंग आए, कोचिंग आकर के बाहर खड़े रहते तो फिर रिवीजन कर ली कि हमने कल क्या भैया ने क्या पढ़ाया था, खट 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 रिवीजन कर लिए। फिर घर गए। जिस दिन स्कूल जा रहे हो, स्कूल में कई कई सारे मैडम आते हैं पढ़ाने के लिए, कई सारे लोग पढ़ाने से नहीं आते, हराम की तनख्वाह खाते हैं, तो कई जो पीरियड खाली रहते हैं, है ना, जो पीरियड कैसे रहते हैं खाली, तो सहेली के साथ बात नहीं करना है, लड़का के साथ बात नहीं करना है। उस खाली पीरियड में क्या करो, खाली पीरियड में गणित का रिवीजन करो। जो सुबह अंग्रेजी याद करे थे, जो एप्लीकेशन याद करे थे, उसको लिख लिख करके देखो। एक सेकेंड का समय बर्बाद मत करो। खाना खाने की भी छुट्टी हो रही है ना, मेरे खाना खाने की छुट्टी होती थी, तुरंत गए स्पीड में, थोड़ा पानी आनी पिए, दोस्त लोग बाहर खेल रहा है छुट्टी में, उस छुट्टी में भी गणित करो। सिर्फ एक महीने की बात है, एक महीने तक अपने समय का पूरा सही इस्तेमाल कर लो। सही समय को चुराना जिसने सीख लिया, समय की चोरी करो। चोरी करना अच्छी बात है, लेकिन किसकी चोरी? समय की चोरी। समय की चोरी कैसे करोगे? कैसे करोगे समय की चोरी? चार बज गए, कितने बज गए? चार। सब लोग बैग बांध के बैठ गए, मूर्ख टाइप, बैग बांध करके बैठ गए। अब चार बज गए, चार बजे घर जाएंगे, जबकि छुट्टी हो रही है चार बज के बीस मिनट पर। तो ये सोचो ये बीस मिनट है, इस बीस मिनट को चुरा लो और उस बीस मिनट में कुछ क्वेश्चन याद कर लो। बूंद बूंद से घड़ा भरता है। कैसे घड़ा भरता है? बूंद बूंद से क्या भरता है? घड़ा। लगा दो अपना पूरा एड़ी चोटी का बल और बिल्कुल अब दिन रात काम करो, दिन रात काम करो, दिन रात पढ़ो। कोई दोस्त से अगर बात कर रहे हो तो ये सोचो कि इससे बात करूंगा, इस नालायक से मैं बात करूंगा तो दोस्त से बात करने में मेरा दस मिनट व्यर्थ हो जाएगा। उसी दस मिनट में मैं दो सवाल कर सकता हूं रे, पेपर में जाएगा रे, नंबर ले लूंगा रे।
इसलिए दोस्ती भाई बंदी सब चीज़ का दो महीने के लिए त्याग कर दो। घर वालों कौन, मम्मी कौन, पापा कौन, भाई बहन सब भूल जाओ, बस एक ही लक्ष्य, और लक्ष्य क्या? पढ़ना है, पढ़ना है, पढ़ना है। चौबीस घंटे में से दस घंटा बारह घंटा दिन रात एक कर दो, कुछ करके दिखाओ, मगर नाम रोशन करके दिखाओ। इतिहास के पन्नों में तुम्हारा नाम दर्ज होना चाहिए कि फलाना लड़का फलानी लड़की ने मैट्रिक क्लास में पंचानवे परसेंट बना करके दिखाया। कहाँ जाओगे अब तुम?